हेलो क्लास सिक्स, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 6 hamare atit का चैप्टर नंबर 10 और चैप्टर का नेम आप देखो, नए साम्राज्य और राज्य। इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे, तो आप अपनी कॉपी और पेन उठाओ और चलो मेरे साथ क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करने। तो class 6 देखो, इस चैप्टर में सबसे पहला प्रश्न आपके पास प्रश्न अभ्यास पाठ्य पुस्तक से मैं आओ याद करें के अंतर्गत है, सही या गलत बताओ, यानी कि आपको ट्रू फॉल्स यहाँ पर दिए हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हरिषेण ने गौतमी पुत्र यानी कि सातकर्णी की प्रशंसा से प्रशस्ति लिखी। अब ये जो प्रश्न है ये आपके पास चैप्टर के अंदर से दिया हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए आपने अगर चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। तो इसका उत्तर आप लिखोगे गलत, ठीक है। फिर अगला देखो, अगला है आपका यहाँ पर आर्यवर्त के शासक समुद्रगुप्त के लिए भेंट लाते थे, तो ये भी आपका होगा गलत, ठीक है। फिर आप देखो दक्षिणापथ में 12 शासक थे, तो इसका उत्तर आप लिखोगे सही, जो दक्षिणापथ था उसमें 12 शासक थे। फिर अगला देखो, गुप्त शासकों के नियंत्रण में दो महत्वपूर्ण केंद्र तक्षशिला और मदुरै थे, तो ये भी आप लिखोगे गलत, ठीक है। उसके बाद आपका अगला प्रश्न है यहाँ पर, ऐहोल पल्लवों की राजधानी थी, तो इसको आप लिखोगे गलत। और फिर आखिरी आपका दक्षिण भारत में स्थानीय सभाएँ सदियों तक काम करती रहीं, तो इसको आप लिखोगे सही। फिर देखो आगे प्रश्न है आपके पास, प्रश्न 2 है, देखो ऐसे 3 लेखकों के नाम बताओ जिन्होंने हर्षवर्धन के बारे में लिखा था, तो ये अच्छे से आप याद रखना, ठीक है। ये आपके प्रश्न, अ, जो एग्जाम्स होंगे उसमें ये आ सकते हैं। या आप लिखोगे बाणभट्ट, स्वयंतसांग और रवि कीर्ति, ऐसे 3 लेखकों के नाम हैं जिन्होंने हर्षवर्धन के विषय में लिखा था। फिर देखो प्रश्न 3 है आपका, इस युग में सैन्य संगठन में क्या बदलाव आए, तो उत्तर आप लिखोगे निम्नलिखित बदलाव आए, यानी कि आप लिख सकते हैं इस युग में, अ, सैन्य संगठन में निम्नलिखित बदलाव आए, और उसमें आप लिखोगे राजा एक सुसंगठित सेना रखते थे जिसमें हाथी, रथ, घुड़सवार और पैदल सिपाही होते थे। आगे आप लिखोगे वे सेना नायक भी रखते थे जो आवश्यकता पड़ने पर राजा को सैनिक सहायता दिया करते थे। फिर देखो इन सेना नायकों को कोई नियमित वेतन नहीं दिया जाता था, यानी इनको कोई ऐसा नहीं था जैसे कि मंथली, अ, सैलरी होती, इस तरह की कोई चीज़ नहीं दी जाती थी, ठीक है। इन्हें भूमि दान दिया जाता था, वे दी गई भूमि से कर वसूल करते थे और जिससे वे सेना तथा घोड़ों के देखभाल करते थे। ये सेना नायक सामंत कहलाते थे और जहाँ कहीं भी शासक दुर्बल होते थे सामंत स्वतंत्र होने की कोशिश करते थे। फिर देखो प्रश्न 4 है आपके पास, इस काल की प्रशासनिक व्यवस्था में तुम्हें क्या-क्या नई चीज़ें दिखती हैं। तो देखो प्रशासन की प्राथमिक इकाई गांव होते थे, लेकिन धीरे-धीरे कई बदलाव आए और राजाओं ने आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक तथा सैन्य शक्ति रखने वाले लोगों का समर्थन जुटाने के लिए कई कदम उठाए। फिर देखो जो कि जो कदम उठाए गए उनके द्वारा वो कुछ इस प्रकार हैं। देखो कुछ महत्वपूर्ण प्रशासकीय पद अनुवांशिक बन गए और अब देखो जिसका अर्थ है बेटे के पिता का पद पाते थे, ठीक है।
तो इसमें जैसे कि देखो, जैसे कि कवि हरिषेण जो थे वो अपने पिता की तरह महादंड नायक अर्थात मुख्य न्याय अधिकारी बने, यानी कि पिता जिस पदवी पे है, पिता के बाद उसका पुत्र भी उसी पदवी पे आएगा, ठीक है। कभी-कभी एक ही व्यक्ति कई पदों पर कार्य करता था, जैसे कि हरिषेण एक महादंडनायक होने के साथ-साथ कुमारामात्य, ठीक है, अर्थात एक महत्वपूर्ण मंत्री तथा एक संधि विग्रहिक अर्थात युद्ध और शांति के विषय का मंत्री भी था, ठीक है। आगे देखो, स्थानीय प्रशासन में मुख्य प्रमुख व्यक्तियों का बोलबाला था। आगे देखो, इनमें नगर श्रेष्ठी यानी कि मुख्य बैंकर या शहर का व्यापारी, और यहाँ पर आप देखो सार्थवाह यानी कि व्यापारियों के काफिले का नेता, प्रथम कुलिक अर्थात यानी कि मुख्य शिल्पकार, तथा कास्ट, यहाँ पर आप देखो कायस्थों यानी कि जो लिपिक, लिपिकों के प्रधान जैसे लोग होते थे वो भी सब इसी में आते थे, ठीक है। फिर देखो आओ चर्चा करें में आपके पास प्रश्न पाँच है, तुम्हें क्या लगता है कि समुद्रगुप्त की भूमिका अदा करने के लिए अरविंद को क्या-क्या करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो, अगर अरविंद राजा समुद्रगुप्त की भूमिका अदा करता है तो उसे निम्नलिखित कार्य करना पड़ेगा, यानी कि करने पड़ेंगे, आप लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। वह साई वेशभूषा में मूछों पर ताव देते हुए रूपहले कागज की लिपटी तलवार को शान से पकड़कर तहलकदमी करेगा, ठीक है। आगे आप देखो, वह राज सिंहासन पर बैठकर वीणा बजाएगा और कविता पाठ भी करेगा। एक, वह एक महान योद्धा की तरह कई युद्ध लड़ेगा और उन युद्धों को उसे जीतना भी पड़ेगा, ठीक है, जीतना पड़ेगा। आगे देखो प्रश्न छह है आपके पास यहाँ पर, क्या यहाँ पर आप देखो प्रशस्तियों को पढ़कर आम लोग समझ लेते हैं, ठीक है, आम लोगों, आम लोग समझ लेते होंगे और अपने उत्तर के साथ आपको कारण भी बताना है। तो देखो, आम लोग प्रशस्तियों को पढ़कर नहीं समझ पाते होंगे क्योंकि वह संस्कृत में होती थी और संस्कृत आम लोगों की भाषा नहीं थी। आम आदमी सामान्यतः पढ़े लिखे नहीं थे, इसलिए प्रशस्तियों को पढ़ना और समझा जाना उनके लिए भी संभव नहीं था। फिर देखो आओ करके देखिए, इसमें आपको नहीं लिखना है, इसके अंतर्गत आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं जिसमें कि प्रश्न सात है। देखो, अगर तुम्हें अपनी वंशावली बनानी हो तो तुम उनमें से किन लोगों को शामिल करोगे, ठीक है, और कितनी पीढ़ियों को तुम इसमें शामिल करना चाहोगे। एक चार्ट बनाओ और उसे आपको भरना है, ठीक है। तो नॉर्मली इसे आप, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इसे स्वयं करें, ठीक है, ताकि यहाँ पर आप देखो आपको एक मतलब ये जो एक्टिविटीज़ आपको दी हैं इससे क्या होती है, स्किल्स डेवलप होती है, ठीक है। फिर देखो, अगर मैं अपनी वंशावली बनाऊंगा या बनाऊंगी आप लिख सकते हैं, तो मैं उसमें तीन पीढ़ियों को शामिल करना पसंद करूंगा। मैं अपने परदादा से शुरू करूंगा और उसके बाद उनके बच्चे यानी कि, ठीक है, अपने दादा और उनके भाई, अपने दादा के पुत्र यानी कि अपने पिता और भाई, ठीक है, फिर मैं स्वयं और अपने भाइयों को शामिल करूंगा या करूंगी, ठीक है। आप इसे अपने आप लिख सकते हैं।
इस तरह से आप यहाँ पर ये बना सकते हैं, ठीक है। देखो परदादा, दादा व उनके भाई, पिता व उनके भाई, मैं स्वयं और मेरे भाई, ठीक है, इस तरह से आप लिख सकते हैं यहाँ पर। फिर देखो आठ है यहाँ पर, आज युद्ध का असर जनसाधारण पर किस तरह पड़ता है, ठीक है। तो देखो यानी कि जब युद्ध होते हैं तो उससे आम आदमी पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो देखो युद्ध हमारे जीवन में विपत्तिग्रस्त घटना होती है और यह युद्ध सामान्यतः दो देशों के बीच में या संयुक्त रूप से विभिन्न देशों के समूहों के बीच लड़ा जाता है, ठीक है। जबकि सामान्य लोगों का युद्ध के पीछे के मुख्य उद्देश्य के प्रति कोई लगाव नहीं होता, ये वे युद्ध से क्या होते हैं, सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं। बड़ी संख्या में वे लोग युद्ध में मारे जाते हैं और जिनका कोई भी दोष नहीं होता है वो, ठीक है, यानी कि जिनका कोई दोष नहीं होता वो भी आम आदमी इसमें मारे जाते हैं, वे अपना जीवन खो देते हैं। युद्ध अपने पीछे चिल्लाते हुए विधवाओं और अनाथों को छोड़ जाता है। सभी यहाँ पर आप देखो संसाधन नष्ट हो जाते हैं और विकास पूरी तरह प्रभावित हो जाता है। फिर वे व्यवस्थित होने में बहुत समय लगता है, ठीक है, फिर उन्हें दोबारा से व्यवस्थित होने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। तो क्लास सिक्स देखो आपके यहाँ पर इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो जाते हैं एंड आप क्लास सिक्स अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर वीडियोस भी modern masterji के चैनल पर देख सकते हैं। मैंने सभी पे वीडियो बना रखी है। बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और modern masterji का नाम भी रोशन करें।